आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
ये VICTOR MEYER\'S TEST है जो कि अल्कोहल को डिस्टिंग्विश करने के लिए करते हैं। One degree, two degree, three degree alcohols को फाइंड आउट करने के लिए कि ये हमारा कौन सा अल्कोहल है। इसमें क्या करना होता है, देखिए जो हमारा अल्कोहल है, कोई भी अल्कोहल हो सकता है आपके पास, उस अल्कोहल को आपको कंसंट्रेटेड एच आई या फिर red phosphorus in the presence of I two आपको रिएक्शन करानी है। जब आप इसकी रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ से आपको एल्काइल आयोडाइड फॉर्म हो जाता है। Then alkyl iodide जो फॉर्म हो गया, इस एल्काइल आयोडाइड को हम लोग सिल्वर नाइट्राइट के साथ ट्रीट करेंगे। सिल्वर नाइट्राइट मतलब कि AgNO2। जब सिल्वर नाइट्राइट के साथ इसको ट्रीट करते हैं तो यहाँ पे नाइट्रो अल्केन फॉर्म हो जाता है। क्या फॉर्म होता है यहाँ पे? Nitro alkane. Then nitro alkane को नाइट्रस एसिड के साथ ट्रीट करते हैं, मतलब कि HNO2। Then हमें देखना होता है, एंड then nitrous acid से ट्रीट करने के बाद यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स बनते हैं, उसमें हम क्या ऐड कर देते हैं यहाँ पे NaOH, basic medium provide कराते हैं। Then क्या कलर्स आते हैं यहाँ पे, उस चीज़ से हम ऑब्जर्व करते हैं कि हमारी जो रिएक्शन है, जो अल्कोहल हमें गिवन था वो कौन सा अल्कोहल था, वन डिग्री था, टू डिग्री था या फिर वो थ्री डिग्री अल्कोहल प्रेजेंट था। ठीक है, चलिए अभी हम इंडिविजुअली एक एक की रिएक्शन में देखते हैं कि कौन से कंपाउंड की रिएक्शन किस टाइप से प्रोसीड करती है। ओके, तो सबसे हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि हमारा जो वन डिग्री या फिर जो प्राइमरी अल्कोहल्स होते हैं वो कैसे रिएक्शन करते हैं। देखिए सबसे पहले जो प्राइमरी अल्कोहल है वो क्या होगा आपका R C H two O H, ये आपका प्राइमरी अल्कोहल है। अब इस प्राइमरी अल्कोहल को आपने कंसंट्रेटेड एच आई के साथ या फिर रेड फॉस्फोरस I to के साथ जब ट्रीट किया तो यहाँ पे आपका एल्काइल आयोडाइड बन के आएगा, तो ये हो गया R C H two I. अब इस R C H two I को आपको सिल्वर नाइट्राइट के साथ ट्रीट कराना है ए जी एन ओ टू के साथ, तो यहाँ पे क्या बनता है नाइट्रो अल्केन, तो ये बनेगा R C H two N O two. इसके बाद आप इसे किसके साथ ट्रीट कराओगे, नाइट्रस एसिड के साथ, that is H N O two. Nitrous acid के साथ ट्रीट कराने पे यहाँ पे बनेगा नाइट्रोलिक एसिड। यहाँ पे क्या बनेगा nitrolic acid, R C double bond N O H और ये एन ओ टू। ओके, ये क्या हो गया नाइट्रोलिक एसिड।
देन जब नाइट्रोलिक एसिड में आप लोग बेस डालेंगे, मान लीजिए आपने NaOH डाला, जब आप इसमें बेस ऐड करेंगे तो बेस ऐड करने के बाद यहाँ पे अगर आपको red colour, blood red colour observe होता है, कैसा कलर ऑब्जर्व होता है आपको? ब्लड रेड कलर अगर आपको ऑब्जर्व होता है तो ये चीज़ क्या बताएगी कि आपका अल्कोहल है वो कैसा है? वन डिग्री अल्कोहल है। अगर आपको ब्लड रेड कलर ऑब्जर्व नहीं होता, मान लीजिए आपको कोई और कलर ऑब्जर्व होता है, तो वो कौन सा अल्कोहल हो सकता है? देखिए अब हम देखते हैं कि जो हमारा टू डिग्री अल्कोहल है वो किस टाइप से रिएक्ट करता है इन रिएक्शंस के साथ। ये हमारा टू डिग्री अल्कोहल है, जब हमने इसके एल को एच आई के साथ ट्रीट किया तो ये यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा आपका एल्काइल, सॉरी, तो ये यहाँ पे आपका साथ क्या बन जाएगा, यहाँ पे एल्काइल आयोडाइड बन जाएगा। तो ये आपका बन गया एल्काइल आयोडाइड। अब इस एल्काइल आयोडाइड को आपने किसके साथ ट्रीट कराना है? सिल्वर नाइट्राइट के साथ। जब ये सिल्वर नाइट्राइट के साथ ट्रीट करवाओगे इसे, तब उसके बाद आपको क्या फॉर्म होगा यहाँ पे? नाइट्रो एल्केन। तो अभी आपका देखिए ये नाइट्रो एल्केन क्या बनेगा, सी एच, ये दो एल्काइल ग्रुप्स और यहाँ पे NO2। Then जब नाइट्रो एल्केन को आप नाइट्रस एसिड के साथ ट्रीट करा रहे हो, दैट इज HNO2, जब हमने इसे HNO2 के साथ ट्रीट कराया तो HNO2 पे के साथ ट्रीट करने के बाद यहाँ पे बनता है स्यूडोनाइट्रोल, दैट मीन्स कार्बन पे दो आपके एल्काइल ग्रुप्स, ये कार्बन से आपका NO2 ग्रुप और ये NO, तो ये बन गया आपका यहाँ पे स्यूडोनाइट्रोल। देन जब स्यूडोनाइट्रोल में आप लोग बेस डालते हो NaOH, तो अगर आपको ब्लू कलर ऑब्टेन हो जाता है, क्या हो जाता है आपको? ब्लू कलर ऑब्टेन हो जाता है। तो ये ब्लू कलर क्या सिग्निफाई करता है कि ये आपका टू डिग्री अल्कोहल है। ओके, अब देखते हैं कि जो हमारे थ्री डिग्री अल्कोहल्स हैं वो कैसे रिएक्ट करते हैं। तो देखिए ये हमारा है थ्री डिग्री अल्कोहल के साथ रिएक्शंस, देखते हैं वो कैसे रिएक्ट करेंगे। ये थ्री डिग्री अल्कोहल को हमने HI के साथ ट्रीट किया, HI के साथ जब ट्रीट करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, एल्काइल आयोडाइड। अब एल्काइल आयोडाइड को आपको किसके साथ ट्रीट करना है, सिल्वर नाइट्राइट के साथ। और जब आप इसको सिल्वर नाइट्राइट के साथ ट्रीट करोगे तो यहाँ पे आपका क्या बनता है, नाइट्रो एल्केन। अब नाइट्रो एल्केन को आपको किस चीज़ के साथ ट्रीट करना होता है, नाइट्रस एसिड के साथ। अब क्या होता है कि नाइट्रस एसिड के साथ ये कोई रिएक्शन ही नहीं देता, यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं हुई। अब हमें तो कैसे पता चलेगा कि कोई रिएक्शन हुई है या नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पे तो कलर चेंज दिखता ही नहीं है। ठीक है, नाइट्रस एसिड डाल दिया, उसके बाद हमने इसमें क्या डालना होता है, बेस।
अब हमने बेस भी डाल दिया। ये हमारा लास्ट स्टेप होता है रिएक्शन का। बेस डालने के बाद रिएक्शन में कोई कलर ऑब्टेन ही नहीं हुआ। यहाँ पे कैसी रही रिएक्शन हमारी? कलरलेस, कोई भी कलर ऑब्टेन नहीं हुआ, ये कलरलेस रही रिएक्शन। तो देखिए अब जब हमारे पास कोई भी अल्कोहल है, हमने सभी अल्कोहल्स के साथ सेम स्टेप प्रोसीड कराए। सबसे पहले अल्काइल, पहले सबसे पहले एच आई के साथ ट्रीट किया, देन अल्काइल नाइट्राइट के साथ ट्रीट किया, then nitrous acid and then base. उस सारे स्टेप्स कंप्लीट करने के बाद हमें सॉल्यूशन का कलर देखना है कि हमें कैसा कलर ऑब्टेन होता है। अगर हमें ब्लड रेड कलर ऑब्टेन हो रहा है तो वो वन डिग्री अल्कोहल है। अगर हमें ब्लू कलर ऑब्टेन होता है तो वो हमारा टू डिग्री अल्कोहल है। और सॉल्यूशन में कोई कलर ही ऑब्टेन नहीं हो रहा, कलरलेस सॉल्यूशन है, तो वो कैसा कल अल्कोहल हो गया हमारा थ्री डिग्री अल्कोहल। तो ये हमारे अल्कोहल के लिए ही, अल्कोहल को डिस्टिंग्विश करने के लिए एक टेस्ट था, VICTOR MEYER\'S TEST, जिसमें कलर के बेसिस पे सॉल्यूशन का क्या कलर ऑब्टेन होता है हमें लास्ट में, उससे हम इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि हमारा कौन सा अल्कोहल है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।